माता लक्ष्मी घर में आने से पहले देती है ये संकेत। इंसान पैसा कमाने के लिए क्या नहीं करता, घर परिवार से दूर रहता है, जमकर मेहनत करता है। इसके बावजूद भी कई लोगों को आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे बड़ा कारण होता है माता लक्ष्मी की कृपा का नहीं मिलना। हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। मान्यता है कि जिस व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी की कृपा होती है उसके घर में सुख शांति के साथ धन की कभी कमी नहीं रहती। घर में आने से पहले माँ लक्ष्मी कुछ खास संकेत देती है, जिनमें से कुछ संकेत आज हम आपको बताएंगे, जिनके जरिए आप यह जान सकते हैं कि माँ लक्ष्मी आपके घर में आने वाली। लेकिन वीडियो देखने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि जब हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में शंख को काफ़ी पवित्र माना जाता है। इसका इस्तेमाल खासकर पूजा पाठ में होता है। सुबह उठने के बाद शंख की आवाज़ सुनाई देना शुभ संकेत माना जाता है। इसका अर्थ है कि माँ लक्ष्मी जल्दी आपके घर में आने वाली है। झाड़ू को माँ लक्ष्मी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू माँ लक्ष्मी को प्रिय होती है। अगर आपको सुबह कहीं जा कहीं जाते समय कोई इंसान झाड़ू लगाता हुआ दिख जाए तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है, जो माता लक्ष्मी के घर में आने की ओर संकेत करता है। खान पान से भी माँ लक्ष्मी के आगमन का पता चलता है। माता लक्ष्मी जिनके घर में आने वाली होती है उनके खान पान में बदलाव आने लगता है। ऐसे घरों में लोगों को भूख कम लगती है और मांसाहार व नशे की दूरी बनाने लगती है। उल्लू को माँ लक्ष्मी का वाहन माना जाता है। अगर आपको अपने घर के आसपास अचानक उल्लू दिखाई दे तो समझिए कि माँ लक्ष्मी जल्दी आपके घर में आने वाली है। माँ लक्ष्मी को साफ सफाई बहुत पसंद होती है। जिन घरों में साफ सफाई होती है उस घर में माता लक्ष्मी जरूर जाती है। यदि आपके घर में भी साफ सफाई रहती है तो माँ लक्ष्मी जरूर आपके घर में वास करेगी। कबूतर को छोड़कर अगर कोई चिड़िया आपके घर में अपना घोंसला बनाती है तो समझिए कि माँ लक्ष्मी का आगमन होने वाला है। अगर आपके घर के मुख्य द्वार के सामने काले रंग की चिड़ियों का झुंड दिखाई दे तो ऐसा माना जाता है कि माँ लक्ष्मी आपके घर में आने वाली और आपको धन लाभ होने वाला है। माना जाता है कि गन्ना भगवान गणेश को अति प्रिय है। गन्ने के रस का भगवान गणेश को भोग लगाने से माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है। यदि कोई व्यक्ति गन्ना लेकर आए या फिर आपका गन्ना खाने का मन करे तो यह भी माँ लक्ष्मी के घर में आगमन का संकेत है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। इसी प्रकार के और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना भी मत भूलिए। मिलते हैं इसी प्रकार के और नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।